हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Oppo F17, F17 Pro के कैमरा के बारे में। आप लोगों को पता होगा यह दोनों ही डिवाइस अगर आप लोग यूज़ कर रहे होगे, किसी के पास F17 होगा, किसी के पास F17 Pro होगा, दोनों ही काबिल तारीफ़ फ़ोन है। और आप लोग को पता होगा इसमें आप लोग को तीन से अधिक, चार से अधिक यहाँ पे कैमराज देखने को मिल जाते हैं। बट इसमें क्या होता है गाइस कि बहुत सारे लोग जो है इसकी जो मेन क्वालिटी रहती है उस क्वालिटी का यहाँ पे लाभ नहीं उठा पाते। सीधा सीधा बोलने का मतलब है कि आप लोग जो है इनके पूरे कैमरे का लाभ नहीं उठा पाते हैं। और आप लोग सोचते हैं यार कि क्वालिटी मतलब कि मेगापिक्सल के हिसाब से, एपर्चर के हिसाब से यार क्वालिटी तो मिल ही नहीं पा रही है। तो मैं आप लोग को बता दूंगा इसकी ये सारे डाउट आप लोग जो है इस वीडियो के माध्यम से जो है कैमरा से रिलेटेड यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। कैसे करेंगे सब हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूंगा इस कुछ सेटिंग्स यहाँ पे हमें फॉलो करना पड़ेगा। इसके लिए आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करिएगा। सेटिंग ओपन करने के बाद आप लोग को चले जाना है एप्लीकेशन मैनेजमेंट पे और यहाँ पे आप लोग को ऐप लिस्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग को कैमरा एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे हम इसको कैमरा एप्लीकेशन यहाँ पे मिल जाती है, इस पर क्लिक करना है हमें। और सबसे पहले इसका स्टोरेज देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग इसको डाटा क्लियर कर दीजिएगा, मेरी मानिए तो, क्योंकि अभी जो है मैं आप लोग को सिस्टम बताने वाला हूँ एकदम नए तरीके से बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे हमने इसको डाटा क्लियर कर दिया है और यहाँ पे मेरे नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग को नोटिफिकेशन देखना है कि आप लोगों ने इसका नोटिफिकेशन अलाउ किया है या फिर नहीं किया है। उसके बाद आप लोग को फोर्थ ऑप्शन मिलेगा परमिशन का। तो एक चीज़ मैं आप लोग को बता दूंगा, इसकी परमिशन जो है आप लोग इसका अलाउ कर दीजिएगा। कुछ परमिशन यहाँ पे आप लोग को जो है ज़रूरी रहता है अलाउ करने के लिए। फर्स्ट हो गया कैमरा, माइक्रोफोन, स्टोरेज। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है लोकेशन का। लोकेशन को आप लोग क्लिक करें और इसको आप लोग अलाउ ऑल टाइम कर दीजिएगा। उसके बाद फ़ोन पे क्लिक करें, इसको भी अलाउ यहाँ पे कर दीजिएगा। जैसे आप लोग अपने फ़ोन में जो ये सारी परमिशन अलाउ करते हैं, उसके बाद आप लोग को सिंपली कैमरा एप्लीकेशन ओपन करना है। जैसे आप लोग अपने फ़ोन में कैमरा एप्लीकेशन ओपन करेंगे गाइस, आप लोग के फ़ोन में जो कैमरा रहता है, अब देखना क्वालिटी इसकी ऊपर में आप लोगों को टू डॉट्स पे क्लिक करना है, इसकी सेटिंग में जाना है और सेटिंग में आप लोगों को कुछ यहाँ पे सेटअप करना पड़ेगा। जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूँ, इसका लोकेशन जो इसको ऑन कर दीजिएगा, आप लोग सेट कर दीजिए इसका लोकेशन, इसका लोकेशन कर दीजिएगा ऑन। उसके बाद आप लोग कुछ और ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आप लोग को सिर्फ क्या करना है कि जो हमारे फ़ोन में रेजोल्यूशन रहता है उसको एकदम टॉप पे कर देना है। उसके बाद आप लोग को कैमरा का जो क्वालिटी रहता है इतने मेगापिक्सल यूज़ करना है, तो वो सब चीज़ आप लोग को टॉप पे यहाँ पे कर देना है। और यहाँ पे आप लोगों को कुछ फ़िल्टर्स वगैरह भी देखने को, यहाँ पे ओरिजिनल फ़िल्टर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे आप लोग को सेटअप मिल जाएगा, फ्रेम आप लोगों को टाइमर और यहाँ पे 48 मेगापिक्सल इस टाइप का सेटअप वगैरह भी देखने को मिल जाता है। इन सब की वजह से आप लोग जो अपने फ़ोन में कैमरा के जो पूरे फीचर्स रहते हैं उनका तो लाभ उठा ही पाएंगे, साथ ही साथ जो रहता है ना कि जो पूरे जो कैमरा एक साथ वर्क करेंगे तो काफ़ी बेटर आप लोग के फ़ोन में फ़ोटो यहाँ पे आएगी। तो इस टाइप का सेटअप करना आप लोग बिल्कुल भी ना भूलें अपने Oppo F17, F17 Pro में। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.